नमस्कार दोस्तों, आपको पता होगा चाइना के अंदर ये जो Tibet का रीजन है जिसकी कैपिटल है लासा, इस पूरे रीजन में जितने भी लोग रहते हैं उनकी लंबे समय से डिमांड है कि उनको अलग देश का दर्जा मिलना चाहिए, वो चाइना से अलग होना चाहते हैं। और इसी की वजह से आपको पता होगा कि भारत के अंदर हिमाचल प्रदेश में जो धर्मशाला है वहां पर एक चलाया जाता है इनकी सरकार जिसको कहते हैं सेंट्रल Tibetan एडमिनिस्ट्रेशन। इसको गवर्नमेंट इन एग्जाइल कहा जाता है क्योंकि ऑब्वियस सी बात है ये सरकार Tibet के अंदर रहकर नहीं चला सकते क्योंकि चाइना इसको अलाउ नहीं करता है। लेकिन आपको पता होना चाहिए कि ये जो Tibet का रीजन है उसको किसी भी देश के द्वारा अलग देश का दर्जा नहीं दिया जाता, मतलब कोई भी देश इसको रिकॉग्नाइज नहीं करता और ऑब्वियस सी बात है भारत भी इसको अभी के लिए रिकॉग्नाइज नहीं करता है और इसका मेन कारण है चाइना, चाइना इसको अलाउ नहीं करने देता। तो यहां पर क्या हुआ है कि एक बहुत ही सिग्निफिकेंट स्टेप में यूएस की जो कांग्रेस है, जिस तरह से हमारे देश के अंदर संसद है, पार्लियामेंट है, वैसे ही यूएस की जो कांग्रेस है उन्होंने एक बिल पास किया है जिसको एक लैंडमार्क बिल बताया जा रहा है और यह किया गया है in support of Tibet and Dalai Lama. इसकी वजह से बहुत कुछ चेंजेस देखने को हमें मिल सकते हैं इस Tibet रीजन के रिकॉग्निशन के लिए। ऑब्वियस बात है यहां पर अभी के लिए रिकॉग्नाइज नहीं किया गया है, लेकिन काफी इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो कि इसके अंदर इस बिल में बताई गई हैं, वो मैं आपसे डिस्कस करूंगा इस पूरे वीडियो में। इसकी सिग्निफिकेंस क्या है ये भी जानने की कोशिश करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं by searching Ankit Agarwal official. और अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है study iq आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं दोस्तों यहां पर क्या हुआ है। तो जो Tibetan गवर्नमेंट इन एग्जाइल है धर्मशाला के अंदर, उन्होंने इसको एक हिस्टोरिक अचीवमेंट बताया है। तो बेसिकली क्या हुआ है कि यूएस की सेनेट के द्वारा, अब ध्यान रखिएगा जिस तरह से हमारे देश के अंदर लोकसभा है, राज्यसभा है, वैसे ही यूएस के अंदर जो लोअर हाउस है उसको कहते हैं house of representative, upper house को कहा जाता है सेनेट। तो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स के द्वारा ये जो बिल है वो ऑलरेडी मई के महीने में पास कर दिया गया था और ये गया था फिर सेनेट में पास होने के लिए। लेकिन आपको पता होगा जिस तरह से हमारे देश के अंदर जो राज्यसभा है, लोकसभा है, उनके अलग अलग कमिटीज हैं, वैसे ही सेनेट के अंदर भी एक कमिटी है जिसका नाम है सेनेट फॉरेन रिलेशंस कमिटी। तो ये जो बिल है जब सेनेट के अंदर गया तो मई के महीने से ये वहीं पर अटका हुआ था, ये पास नहीं हो पा रहा था। तो फाइनली सेनेट के द्वारा भी अब इसको पास कर दिया गया है। इस एक्ट का नाम क्या है इसको ध्यान रखिएगा, Tibetan policy and support act, इसको शॉर्ट में tpsa कहा जा रहा है। तो ये अब फाइनली जाकर पास हो गया है और यहां पर बताया गया है कि दोनों जो रिपब्लिकन्स हैं और डेमोक्रेट्स हैं सभी ने यूनानिमसली मिलकर इस बिल को पास किया है, जो कि अगेन काफी सिग्निफिकेंट है। अब हम जानते हैं कि ये tpsa क्या है, बेसिकली इसका मेन मकसद क्या है यूएस के द्वारा लाने का। देखिए जो tpsa है, ये जो एक्ट है आपका Tibetan policy and support act, इसमें यह बताया गया है कि अब से यहां पर यूएस सरकार की ऑफिशियल पॉलिसी हो जाएगी और यूएस सरकार रिकॉग्नाइज कर रही है कि जो री इनकारनेशन होता है Dalai Lama का, डोंट वरी, मैं अभी आपको इसके बारे में बताऊंगा कि री इनकारनेशन क्या है Dalai Lama का। तो ये जो री इनकारनेशन का प्रोसीजर है वो एक्सक्लूसिव राइट है Dalai Lama का, तिब्बतियन बुद्धिस्ट का, और जो तिब्बतियन पीपल हैं उनके लिए ये एक्सक्लूसिव राइट है। मतलब कि वो खुद से डिसाइड करेंगे कि अगले Dalai Lama कौन होंगे। यहां पर चाइनीज गवर्नमेंट का कोई भी रोल नहीं होना चाहिए। मतलब कि अब से ये यूएस गवर्नमेंट की पॉलिसी बन गई है, ऑफिशियल पॉलिसी बन गई है, क्योंकि ये बिल अब पास हो चुका है। अगर यहां पर चाइनीज गवर्नमेंट किसी भी प्रकार का इंटरफेरेंस करती है अगले Dalai Lama को चुनने के लिए, तो वहां पर यूएस के द्वारा सैंक्शंस लगा दिया जाएगा चाइना के ऊपर। तो ये सबसे बड़ी चीज सामने निकल कर आई है, ये जो एक्ट है, ये जो आपका 2020 का एक्ट लाया गया है। अब ध्यान रखिएगा, इसके पहले भी एक एक्ट था 2002 का Tibet Policy एक्ट, इसी के आधार पर इसको फर्दर स्ट्रेंथन करने की कोशिश की जा रही है। नए वाले एक्ट में यहां पर जो Tibet के लोग हैं उनके फंडामेंटल राइट्स हो गए, ह्यूमन राइट्स हो गए, एनवायरमेंट से रिलेटेड, रिलीजियस फ्रीडम से रिलेटेड, इन सभी चीजों की चर्चा की गई है इस पर्टिकुलर बिल के अंदर, जो कि मैं आपको आगे बताऊंगा। इसके अलावा यहां पर एक और चीज सामने निकल कर आई है कि जो Tibet के लोग रहते हैं Tibet के अंदर और Tibet के बाहर जो लोग रहते हैं सभी तिब्बतियंस, उनके फंडिंग को और ज्यादा स्ट्रेंथन किया जाएगा ताकि वो अपने आप को और ज्यादा सपोर्ट कर सकें। इसके अलावा यहां पर इस बिल के अंदर ये जो गवर्नमेंट इन एग्जाइल मैंने अभी आपको बताया धर्मशाला के अंदर है, उनको कमेंट्स किया है, उनके उनको एक तरह से यहां पर खुशी जताई है कि उन्होंने काफी अच्छा काम किया है, डेमोक्रेटिक प्रोसेस के थ्रू यहां पर सब कुछ देखने को मिल रहा है, क्योंकि आपको पता होगा चाइना के अंदर किसी भी प्रकार की डेमोक्रेसी आपको देखने को नहीं मिलेगी। अब मैं जल्दी से आपको बताता देता हूं कि ये रीइंकार्नेशन ऑफ Dalai Lama क्या होता है। तो देखिए, जो बुद्धिस्ट ट्रेडिशन है, बिलीफ है, उसमें जो सबसे उनके टॉप जो रिलीजियस लीडर हैं उनको कहा जाता है Dalai Lama, जो कि भारत में आपको पता होगा धर्मशाला के अंदर रहते हैं। तो क्या होता है कि ये कुछ समय के बाद ऑब्वियस सी बात है उनकी जब मृत्यु हो जाएगी तो अगले Dalai Lama यहां पर चुने जाएंगे। तो अगले Dalai Lama कौन होंगे, उसी को कहा जाता है रीइंकार्नेशन ऑफ Dalai Lama, मतलब कि वो दूसरे बॉडी में ट्रांसफर हो जाएंगे, एक तरह से ऐसा माना जाता है, बिलीव किया जाता है। तो जो अगले Dalai Lama होंगे, अभी तक ऐसा क्या होता था कि Dalai Lama खुद से एक तरह से प्रोसीजर बताते थे यहां पर कि किस तरह से अगले Dalai Lama चुने जाएंगे, और उनके नीचे जो यहां पर लामास जिनको कहते हैं, क्योंकि Dalai Lama सबसे टॉप लीडर हो गए और उनके नीचे के जो लीडर्स होते हैं उनको लामास कहते हैं, फिर वो फाइनली चुनते हैं यहां पर कि कौन अगले Dalai Lama होंगे। एक कॉम्प्लेक्स प्रोसीजर होता है, लेकिन यहां पर बताया गया है कि जो अभी के लिए फोर्टीन्थ Dalai Lama है उन्होंने कई सारी पॉसिबिलिटीज बताई हैं कि अगले फिफ्टींथ Dalai Lama कौन से हो सकते हैं, लेकिन कभी भी पब्लिकली इसके बारे में शेयर नहीं किया है। अब लेट्स सी कि किस तरह से वो चुने जाते हैं, लेकिन ये काफी इंपॉर्टेंट चीज है। अब देखिए प्रॉब्लम यहां पर क्या आ रही है, यहां पर जो तिब्बतियन पीपल हैं, ये जो आपकी गवर्नमेंट इन एग्जाइल है, जो Dalai Lama है प्रेजेंट में फोर्टीन्थ Dalai Lama, उनका कहना है कि ये हमारा एक्सक्लूसिव राइट है कि अगले Dalai Lama कौन होंगे हम चुनेंगे। लेकिन जो चाइनीज गवर्नमेंट है चाइना के अंदर, उनका यह कहना है कि सिर्फ चाइनीज पीपल चुन सकते हैं कि अगले Dalai Lama कौन होंगे, और इसी के बीच में कन्फ्रंटेशन हो रहा है। यहां पर चाइनीज गवर्नमेंट कहती है कि हम अपने हिसाब से यहां पर कुछ तिब्बतियन पीपल के साथ मिलकर अगले Dalai Lama को चुनेंगे, लेकिन यहां पर बाकी की जो तिब्बतियन पीपल हैं, गवर्नमेंट इन एग्जाइल है, उनका कहना है कि ये हमारा एक्सक्लूसिव राइट है, आप नहीं बता सकते। जो प्रेजेंट में Dalai Lama है वो डिसाइड करेंगे कि अगले यहां पर कौन हो सकते हैं Dalai Lama, fifteenth Dalai Lama. और इसी की वजह से जो नया बिल पास किया गया है वो यूएस ने रिकॉग्नाइज किया है कि हाँ जी हाँ, ये Dalai Lama का ही एक्सक्लूसिव राइट होता है। तो ये एक सबसे बड़ी चीज है। दूसरा यहां पर एक और इंपॉर्टेंट चीज है, मैंने आपको बताया सेंट्रल तिब्बतियन एडमिनिस्ट्रेशन, इसको एक तरह से काफी ज्यादा कमेंट किया गया है इस पूरे बिल के अंदर कि एक अच्छी बात है कि डेमोक्रेटिक प्रोसीजर के थ्रू ये जो सेंट्रल तिब्बतियन एडमिनिस्ट्रेशन है धर्मशाला में, अगर आप इनकी वेबसाइट पर जाओगे तो आपको यहां पर एड्रेस मिल जाएगा, आप देख सकते हो ये एड्रेस है आपका central Tibetan administration Dharamshala, Himachal Pradesh, India. तो यहां पर एक तरह से क्या हुआ है कि उनको लेजिटिमेसी दे दी है कि ये सही है, मतलब कि तिब्बतियन लोगों को कौन गवर्न करेगा वो किया जाएगा सेंट्रल तिब्बतियन एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा। और याद होना चाहिए आपको कि जिस तरह से हर एक देश के अंदर जो सरकार होती है उसके अंदर प्रेसिडेंट होते हैं, प्राइम मिनिस्टर होते हैं, इस तरह से जितनी भी चीजें होती हैं सेम उसी प्रकार से ये जो सेंट्रल तिब्बतियन एडमिनिस्ट्रेशन है इसके अंदर प्रेसिडेंट चुने जाते हैं और इनको कहा जाता है सिक्योंग। ध्यान रखिएगा सिक्योंग कोई नाम नहीं है, बेसिकली एक रिप्रेजेंट करने का तरीका है, मतलब कि बुद्धिस्ट ट्रेडिशन में यहां पर सिक्योंग कहते हैं उनके प्रेसिडेंट को। तो प्रेजेंट में जो इस समय सिक्योंग हैं उनका नाम है डॉक्टर लोबसैंग सेंगे। तो उन्होंने इस पूरे जो बिल पास किया गया है उसके लिए काफी ज्यादा थैंक्स बोला पूरे यूनाइटेड स्टेट्स के कांग्रेस को कि उन्होंने काफी इंपॉर्टेंट बिल यहां पर पास किया है। और उनका कहना था कि ये एक तरह से ट्रिब्यूट है जो his holiness the Dalai Lama है उनके लिए, और करीब 6 मिलियन जो तिब्बतियंस Tibet के अंदर रह रहे हैं उनके सॉलिडारिटी के लिए ये एक काफी इंपॉर्टेंट कदम है। और पिछले 2 साल से वो कोशिश कर रहे थे, यहां पर Tibet के द्वारा कोशिश की जा रही थी कि ये बिल जल्दी से जल्दी पास हो जाए। तो एक तो आपका सेंट्रल तिब्बतियन एडमिनिस्ट्रेशन को रिकॉग्नाइज किया गया है यूएस के द्वारा। दूसरा फिर यहां पर आप देख सकते हो एनवायरमेंट को लेकर काफी इंपॉर्टेंट चीज है। देखिए पता होगा कि आपको चाइनीज के द्वारा, चाइनीज गवर्नमेंट के द्वारा काफी ज्यादा एक्सप्लॉयटेशन किया जाता है Tibet के रीजन में जो आपके रिसोर्सेज हैं। तो यहां पर US Congress ने अपने बिल में जो पास किया है उसमें यह कहा है कि जो एनवायरमेंट है उसको प्रोटेक्ट करना चाहिए, जो वाटर रिसोर्सेज हैं उसको प्रोटेक्ट करना चाहिए, सेंट्रल गवर्नमेंट उसको डिस्ट्रॉय नहीं कर सकती। इनफैक्ट यहां पर तिब्बतियन ग्रासलैंड के बारे में भी बोला गया है जो कि क्लाइमेट चेंज जो हो रहा है उसके नेगेटिव इंपैक्ट को रोकने में काफी इंपॉर्टेंट मदद करती है। तो एक तरह से आप कह सकते हो कि यहां पर एनवायरमेंट को लेकर भी फोकस किया गया है और बताया गया है इस बिल के अंदर कि जो अमेरिकन सिटीजन्स और जो कंपनीज हैं जो कि Tibet के साथ यहां पर अपना रिलेशन रखती हैं, बिजनेस को यहां पर टाई अप्स रखती हैं, उन वो ज्यादा एनकरेज करें कि जो कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है उसको अपनाएं, Tibet के लोगों को ज्यादा हेल्प करें, ऐसा इस बिल के अंदर बोला गया है। इसके अलावा एक और मैं आपको चीज बता दूं, काउंसलेट के बारे में भी बोला गया है। काउंसलेट बेसिकली क्या है, जैसे कि हमारे देश में जैसे यूएस हो गया, उसकी आपको न्यू दिल्ली के अंदर एम्बेसीज देखने को मिलेंगी, एम्बेसी एक होगा। वैसे ही पूरे भारत में जैसे मुंबई हो गया, चेन्नई हो गया, वहां पर काउंसलेट खोले जाते हैं, मतलब एक छोटा पार्ट होता है एम्बेसी का।
वैसे ही चाइना के अंदर एक तो बीजिंग में यहां पर यूएस की एम्बेसी मिलेगी आपको, वैसे ही बीजिंग के अलावा अलग अलग जगह यहां पर काउंसलेट देखने को मिलेंगे। तो इस बिल के अंदर बोला गया है कि लासा के अंदर, Tibet की जो कैपिटल है लासा, वहां पर यूएस को एक काउंसलेट खोलना चाहिए Tibetan पीपल के लिए। और अगर चाइना इसके लिए अलाउ नहीं करता है तो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को बोला गया है कि आप किसी और काउंसलेट के लिए ऑथराइज नहीं करेंगे। मतलब कि जब तक लासा के अंदर काउंसलेट नहीं खोला जाता चाइना के अंदर, चाइना के किसी भी और रीजन में काउंसलेट नहीं खोला जाएगा। तो ये ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट थी दोस्तों, आपको आई होप समझ में आ गया होगा। अब इसकी सिग्निफिकेंस क्या है, सिग्निफिकेंस आप देख सकते हो दोस्तों यहां पर। एक तो जब ये चीज पास किया गया उसके जस्ट नवंबर के महीने में, लेट मी टेल यू, जो सेंगे हैं, मैंने आपको बताया जो प्रेसिडेंट हैं इस समय tpsa के, उनको बोला गया, उनको बुलाया गया था व्हाइट हाउस। पहली बार ऐसा हुआ है कि किसी प्रेसिडेंट को, जो Tibet गवर्नमेंट इन एग्जाइल है, उनके प्रेसिडेंट को व्हाइट हाउस के अंदर निमंत्रण दिया गया था और वो गए थे, जिसको काफी बड़ी मीडिया कवरेज मिली थी। तो इन सभी चीजों को देखते हुए आप कह सकते हो कि काफी इंपॉर्टेंट रोल होने वाला है। आगे चलकर मे भी हो सकता है कि Tibet को एक अलग से रिकॉग्निशन भी दे दिया जाए। अभी के लिए रिकॉग्निशन तो नहीं दिया गया है, लेकिन काफी ऑटोनॉमस वाली जो चीजें होती हैं वो रिकॉग्नाइज करने की कोशिश की गई है। और इसके अलावा भी एनवायरमेंट प्रोटेक्शन के बारे में मैंने आपको बताया, तो यहां पर भारत के पर्सपेक्टिव से ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि इंडस रिवर हो गया, ब्रह्मपुत्रा रिवर हो गया, ये सभी Tibet से ही स्टार्ट होती हैं। और आपको पता है कि चाइना जो है अलग अलग डैम्स बनाने की कोशिश कर रहा है ब्रह्मपुत्रा के अंदर और अलग अलग जगह पर। इसके लिए क्या होगा कि ये जो आपका बिल पास हुआ है, लेट्स सी कि क्या कोई इंपैक्ट डाल पाता है कि नहीं चाइना के ऊपर। ऑब्वियसली बात है चाइना तो कोई बहुत ज्यादा सुनेगा नहीं यूएस की इसके यहां पर, लेकिन स्टिल यहां पर एक इंपॉर्टेंट कदम कह सकते हैं भारत के पर्सपेक्टिव से भी। अब कंक्लूजन में दोस्तों यहां पर कहा जाता है कि वर्चुअल रिकॉग्निशन जो है आप कह सकते हो कि अभी मिला है नहीं मिला है वो एक अलग चीज है, उसके ऊपर आर्ग्यूमेंट हो सकती है। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप जब अपना ऑफिस छोड़ने वाले हैं, एक महीना बचा है उनका, तो एक तरह से वो यहां पर अपने सक्सेसर के लिए जो जो बाइडन आने वाले हैं अगले प्रेसिडेंट, उनके लिए कुछ ऐसी चीजें फिक्स कर दे रहे हैं जो कि शायद वो भी नहीं चेंज कर पाएंगे। क्योंकि अगर जो बाइडन आते भी हैं यहां पर तो ये जो नया बिल पास हुआ है आप कह सकते हो कि ये जो बाइडन भी यहां पर इसको बदल नहीं सकते हैं, क्योंकि क्योंकि एक सिग्निफिकेंस हो जाता है। एक बार आपने इस तरह की चीजें स्टैब्लिश कर दी तो उसको बदलना बहुत मुश्किल होता है। इसीलिए डोनाल्ड ट्रंप जाने से पहले इस तरह की कई सारी चीजें करते जा रहे हैं। आई होप कि इस पूरे वीडियो में आपको डिटेल से समझ में आ गया होगा कि इस बिल का महत्व क्या है, क्या क्या इंपॉर्टेंट चीजें हैं। जाने से पहले मैं आपके लिए एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूं। यहां पर एक पर्टिकुलर रीजन के बारे में आपको बताना है किस रीजन की यहां पर बात हो रही है। ऊपर मैंने यहां पर आपके लिए हिंट दिया है, कैन यू टेल मी कि कौन से रीजन है ये। इसका जो राइट आंसर है मैं अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं, स्टोरीज के फॉर्म में आप प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, study iq ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.